आप सभी को मेरी तरफ से शुप्रभात आज मैं इस नए वर्ष के पहले दिन में आप सभी के साथ अपने कुछ विचार व्यक्त करना चाहती हूँ दोस्तो 2020 सब पुराना साल हो चुका है आप सभी का नए साल 2021 में बहुत बहुत स्वागत है हम सभी जानते हैं कि एक वर्ष में 300 पैसर दिन होते हैं पर सभी के वर्ष कैसे बीच जाते हैं ये हमें पता भी नहीं चल पाता नए वर्ष का मतलब शायद हम सभी के लिए एक नई उम्मीद या नया चांस होता है मैं यही कामना करती हूँ कि यह वर्ष हम सभी के लिए बहुत ही खुशाल और अच्छा हो हमें अपने पुराने नकारात्मक विचारों को छोड़ कर कुछ अच्छा और सुनहरा करनी की शुरुआत करनी चाहिए नया वर्ष हर किसी व्यक्ति के लिए बहुत ही महत्वपून अपसर से भरा होता है भारत के साथ साथ विश्व के सभी देश में नई साल की शुरुआत पर जश्न मनाया जाता है नई साल के प्रथम दिन लोग एक दूसरे को नव वर्ष की शुप काम नहें देते हैं भारत के पश्चिमी सभ्यता के बढ़ते चलन के कारण नब वर्ष का दिन एक जन्वरी भारत के लिए बहुत ही महत्वपून अपस उत्सब का दिन माना जाता है धन्यवाद